भाध ये टीम की ओलराउंडर हार्दिक पांदिया इन दिनो चर्चा में है और चर्चा का विशह है उनकी करोडों की घड़ी और अब मॉंबई एरपोर्ट पर घड़ी जप किये जाने के विवाद पर हार्दिक पांदिया नहीं सफाई दी है मंगलवार को हार्दिक पांजया द्वारत ट्वीट कर बताया गया कि जब वह दुबाई से वापस आ रहे थे तब उन्होंने खुदी जाकर कस्टम के अधिकारियों को अपनी घड़ी सौपी थी अपने बयान में उन्होंने ये भी कहा कि जिन घड़ियों की कीमत के बारे में सोशल मिज्या पर अफवा फैलाई जा रही है कि कीमत पांच करोड है दरसल उसकी कीमत डेर करोड रुपए है हार्दिक ने अपने जारी के गए बयान में लिखा 15 नवेंबर की सुबा जब मैं दुबाई से वापस आ रहा था तब मैं अपना बाग लेने के बाद खुद ही मुंबई एरपोट के कस्टम काउंटर पर गया और वहां से लाई गई सभी आईटेम को दिया कस्टम ड्यूटी भरी सोशल मीटिया पर गलत तरह से चीजों को फैलाया जा रहा है मैं इन सभी चीजों के बारे में सही बाद बताना चाहता हूँ दुबाई से जो मैंने समान खरीदा था वापसी के दौरान मैंने खुद ही उनकी जानकारी दी और कस्टम ड्यूटी भरने को तयार था कस्टम डिपार्टमेंट ने सभी जरूरी कागस मांगे हैं जो हम दे रही है कस्टम विभाग अभी ड्यूटी का हिसाब लगा रही है जो मैं भरने को तयार हूँ साथ ही घड़ी की कीमत देर करोड है ना की पांच करोड रुपए जिस प्रकार के कयास लगाए जा रही है। मैं कानून को मानने वाला नागरिक हूँ, सबी सरकारी अजिंसियों का सम्मान करता हूँ। जो भी कागस की जुरुत होगी, मैं कस्टम विभाग को देने के लिए तयार हूँ। मेरे खिलाब जो भी आरोब लगाये जा रही हैं, वो पूरी तरह से गलत है। दिलसल आइसीसी टोनमेंट में हार के बाद बाहर हुए टीम इंडिया सुदेश लोट आई है। टीम के साथ हार्दिक पांडिया भी सुदेश लोटे, लेकिन इसी दोरान कस्टम विभाग के अधिकारियों ने उन्हें रोक लिया और दो घड़ियों को डीटेन किया। दावा था कि हार्दिक पांडिया की इन घड़ियों को कस्टम विभाग ने जब्ट किया है जिसके कीमत पांच करोड रुपए थी हार्दिक पांडिया एक बहतरीन ओल रांडर है लेकिन ICC T20 वर्ड कप में कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई जिसकी उनी उम्मीद थी उनके ट्रेन को लेकर भी आलुचको ने कई सवाल भी उठाए T20 वर्ड कप में खराप्रदशन के बाद हार्दिक पांडिया ने ट्वीट किया था कि वर्ड कप में हम ऐसा अभियान नहीं चाहते थे हम पीछे रह गए फैंस के भरोसे और समर्थन को मेहनत से लोटाने की कोशिश करें उन सभी का धन्यवाज इन्होंने स्टेडियम और घर से हमें चीर किया हार्दिक पांडिया वैसे अपने लाविश लाइफ स्टाइल के लिए अकसर सुर्खियों में रहते हैं हार्दिक को घणिया पहनने का बहुत चौक है इसलिए उनके पास घडियों का धेट सारा कलेक्शन है कुछ समय पहले ही जब उन्होंने अपनी घडि की फोटो इंस्टाग्राम पर शेयर की तो लोग उनकी घडि की कीमत जानकर हैरान रहे गए थे कई यूजर ने उस घडि की कीमत को बताया कि ये घडि भी काफी महगी है आयन्स रिपोर्ट